नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप कृषि से जुड़े हुए हैं तब तो इस वीडियो को देखें, अन्यथा कट करके कोई बढ़िया सा वीडियो देखिए जो आपके काम का हो। हम नहीं चाहते कि हमारी वजह से आपका इंटरनेट खर्च हो और टाइम भी वेस्ट हो। इस वीडियो में दी गई जानकारी को सुनने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। दोस्तों, अगर आपने गेहूं की फसल की है और आपकी फसल तैयार होने वाली है, यानी कि बाली निकलने वाली है, तो आपको एक मैं बता दूं खास बात जो इसका आपको अच्छी तरह से ध्यान रखना है। और अगर आप नज़रअंदाज कर दिया उस समय तो आपकी खड़ी फसल में लंबी हानि हो सकती है। दोस्तों जब गेहूं में बाली निकलने का समय हो तो इसमें एक रोग आता है माहू, जो पेड़े पर पौधे पर अच्छी तरह से लिपट जाती है और बाली जैसे ही निकलती है, बाली में जितने भी दूध होता है गेहूं का वो सब चूस लेती है और गेहूं आपका कर देती है जीरा। तो आपको करना क्या है, एग्रीकल्चर दुकान से कोई माहू की दवा लेकर छिड़काव एक बार ज़रूर करना है ताकि आपके गेहूं में हानि ना हो। दोस्तों, अब आपके मन में क्वेश्चन होगा कि कौन सी दवा का इस्तेमाल करें, तो दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको किसी भी दवा का इस्तेमाल नहीं करूंगा, क्योंकि आपको उस दवा से हानि हुई या नुकसान हुआ तो आप मेरे लिए ही कहोगे। तो दोस्तों, आप अपने ही किसी कॉन्टेक्ट दुकान से, जो आपके निजी कॉन्टेक्टर की दुकान हो, वहाँ से जाकर कोई बढ़िया सी दवा लेकर आएँ, उसका छिड़काव ज़रूर करें और ताकि आपका गेहूं में किसी भी तरह की हानि ना हो। और दूसरी बात, आपको खेत में नमी का भी ध्यान रखना है बाली निकलते समय, तभी आपकी गेहूं की पैदावार अच्छी होगी। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हमारा चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। दोस्तों, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।